बुबनेश्व गस्तायति बा इस्ट्रो अधक्य जक्ट्र वी नारण आजी बुबनेश्व स्तिता सीटी टीसी सेंटर परिदर्शना कोईछन्ती एठारे इस्ट्रो रो विभीना मिसन पाई आनेक उपकड़ प्रस्तितो हुए एई अबस्तर अरी से कईच्छन्ती जे अढ़े बर्स मदरे लांच अब चंद्रायन 4 एथि पाई प्रस्तताची इस्ट्रो सीटी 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 सहा इस्ट्रो रो तीरीस बर्स रो ये संपर्का साटिलाइट प्रपलेशन एठारे दियारी हुची चंद्रायन 3 रे लैंडर 600 कि किलोग्राम रो लैंडर रोची चंद्रायन 3 314 दिन पाई थिला चंद्रायन 4 किंतु 100 दिन पाई रोई भारतियों गगन जात्रिंकु महाकास्त को नेवलागी प्रस्तती चाली छी एहा सहिता कम्मुनिकेशन साटेलाइट लांच अबाकु मधो जाओ छी दोजा सते इस्रे प्रतमों मनिश्यों भारतिरों स्पेस कुझ वेवली से कोई छंती एही गस्तरे सेवबरेश्यों रितिबा ओडिसा उनिवर्सिटी ओफ रेक्नुलोजी और रिसर्च एबम नाईसोरे तांकरो वक्रुता देबारो काज्यक्रमरोई चे पारे संध्या साढ़े चाटरे सिख यहूद कर चन्तरे से एमेफ खारे सी संर्व और रेक्ने साढ़ थख व्पला पstalते साप्स माऌट रोग भουड़ी टो अवर नैशन्शू ए्यायओ टार उन्टाम लेखी ये लाजन करेसे हैं जायां जासनू में जालाव लेख अधिया, प्र जाटरेट विंड प्री लार्ट इस एकिसे लानेशन केंगा लाटरेटि धिस के लाटरेट खाम जाटरेट ले विखिज विपर बेक अंवार्टेट रोड़ गिरी विर दिखंड विवशने संदूर प्रेट कर दोन्रोथ को पंजरे करें और रहर थाफ और रहर जए 15 कज और और रहर ऑफ्टे जर्वी प्रविते यह प्रविज़ी के लिचवाटर अजोडिए प्रविज प्रून यह जद रिट विर शुन प्रविए फ्रीवाटर जदीन, युट यह जो जए आवार जब ही लिए 60-12 q 30 right conclusion and this year we are going to have important missions like NASA is was and that up works a radar a satellite built together both the countries and we are going to launch and we are going to have a commercial blue better to mission for NASA and then I was a team at observations are only they are going to lived from Indian is on tractor vehicle and the first rocket realized through space sector reform through the industry is going to come up and by august time frame you are going to launch that and we are going to place a technology development satellite in which almost 30 plus technologies, new technologies we are going to demonstrate including quantum technology and then of course electric propulsion and lot of things we are going to do and we are working on the space station, first module right now project of ProLASCOM we are working and huge infrastructure like third launch pad, second launch complex, those areas we are working and our hands are really tight and every month you can expect one launch at least.